POLITICAL SCIENCE, राजनीति विज्ञान, कक्षा ग्यारहवीं, era of one party dominance, अर्थात एक दल के प्रभुत्व का दौर। एरा मीन्स दौर, काल। वो काल जब एक ही पार्टी का प्रभुत्व था। प्रभुत्व, वर्चस्व, डोमिनेंस एंड हेजेमनी, ये कुछ ऐसे शब्द हैं जो उस काल में अब बहुत प्रचलित थे। जिस काल की हम बात कर रहे हैं उसी समय विश्व में दो दलों का, दो, दो राष्ट्रों का एक तरीके से, अ, प्रभुत्व था। दो राष्ट्रों के बीच विश्व में वर्चस्वता की लड़ाई थी और आपने इसे पढ़ा है, पढ़ेंगे। इस अध्याय में हम जो ग्यारहवां अध्याय है, इसके पूर्व में हम देश की राजनीति को लेकर बहुत कुछ समझ चुके हैं। चुनावी राजनीति हो, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति हो या दलीय राजनीति हो, यहाँ पर हम जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ऐसा क्या था कि एक दल का प्रभुत्व था पूरे देश में, उसका दबदबा था, उसका वर्चस्व था। इसके क्या मायने हैं। इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, a word of caution to you all, एक आप लोगों को एक हिदायत कि इसमें, इस अध्याय में किसी भी पंक्ति को समझने के लिए, किसी भी घटनाक्रम को समझने के लिए आपको मात्र उस पंक्ति को ही नहीं समझना है, बल्कि उस पंक्ति से जुड़े हुए अन्य पहलुओं को भी दिमाग में रखना है। इसके मायने क्या कि यदि एक दल का किसी क्षेत्र में प्रभुत्व बढ़ रहा था तो उसके कारण क्या थे, दूसरे दलों की क्या स्थिति थी, वे क्यों नहीं पनप रहे थे, राजनीतिक विचारधारा का क्या असर पड़ रहा था, जनता की मानसिकता पे क्या असर था, और विश्व की राजनीति का भी इस पर कुछ असर पड़ रहा था क्या। विश्व की राजनीति का भी देश की अंदरूनी राजनीति में, दलीय राजनीति में किसी तरह का प्रभाव पड़ रहा था क्या। ये सबको हमको साइड बाय साइड समझते रहना है।
कुल मिलाकर एक से ज़्यादा परिप्रेक्ष्य में हमको सभी घटनाक्रमों को समझने का प्रयास करना होगा, तभी हम इस विषय को अच्छी तरह समझ जाएँगे और जान पाएँगे कि आखिर ऐसा क्या घटनाक्रम था जिसने एक दल को इतना मजबूत बनाया कि ये काल जो है वह एक दलीय प्रभुत्व का काल कहलाता है, era of one party dominance. तो अब हम इसके जो विभिन्न बिंदु हैं, किन किन बिंदुओं पर हम इस अध्याय में बात करेंगे, थोड़ा इसको जान लें। सर्वप्रथम आम चुनाव, और बल्कि उससे पहले जाया जाए तो संविधान सभा के निर्माण के बाद की स्थितियां, फिर उसके बाद तीन आम चुनाव। और आम चुनाव का अर्थ क्या है? लोकसभा के जो चुनाव होते हैं उसे आम चुनाव कहते हैं। और सामान्यतया उन चुनावों को आम चुनाव कहा जाता है जो लोकसभा के होते हैं अपना पाँच वर्षीय काल पूरा करने के बाद। अन्यथा यदि पाँच वर्ष के पूर्व ही लोकसभा के चुनाव होते हैं तो वे मध्यावधि चुनाव कहलाते हैं। दूसरे शब्दों में यदि हम तीन आम चुनावों का अध्ययन करेंगे, उसके परिणामों का, उसके प्रभाव का, तो इसके मायने ये हुआ हम उन चुनावों का अध्ययन कर रहे हैं जहाँ पर लोकसभा अपने पाँच वर्ष के काल को एक बार नहीं बल्कि तीन बार उसने पूरा किया, इसलिए तीन आम चुनाव की बात होगी। दूसरा, कौन सा दल था जो अपना प्रभुत्व बनाए रखने में सफल रहा? उसके ऐतिहासिक कारण, तत्कालीन कारण, अंतर्राष्ट्रीय जगत में उसका क्या कारण थे, इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। दूसरे अर्थों में, दूसरे शब्दों में, राष्ट्रीय स्तर पर कांग्रेस के प्रभुत्व की प्रकृति क्या थी, किस तरीके का कांग्रेस का प्रभुत्व था? क्या वो तानाशाही तरीका था? क्या वो लोकतांत्रिक तरीका था? क्या ये प्रभुत्व केवल कागज में था या केवल अर्बन इलाकों में था, शहरी इलाकों में, या अंदरूनी इलाकों में भी था? किस तरह का था? एक होता है तानाशाही जिसमें दबदबे के साथ वन पार्टी रूल चलता है, जो सत्ता का मुखिया होता है उसके इशारों पर पूरा देश चलता है, चाहे वो राजनीतिक दल हो, चाहे समाज हो, चाहे मीडिया हो, चाहे अन्य माध्यम हो। या वो लोकतांत्रिक तरीका था जिसके आधार पर, जिसके बल पर कांग्रेस का प्रभुत्व रहा? और यदि लोकतांत्रिक तरीका था तो इसके मायने क्या हैं, ये हम समझने की कोशिश करेंगे। उसके बाद हम जानेंगे राज्य स्तर पर कांग्रेस का प्रभुत्व कैसा था, कांग्रेस का दबदबा कैसा था। राज्य स्तर के मायने जो देश में जो विभिन्न राज्य थे, क्या सभी जगह समान रूप से वो बलशाली था उतना ही, या कुछ क्षेत्रों में कुछ ऐसे दल थे जो ज़्यादा मजबूत थे और कांग्रेस की सत्ता को एक तरीके से चुनौती दे रहे चुनौती दे रहे थे, कांग्रेस के प्रभुत्व को एक तरीके से चैलेंज कर रहे थे। तो अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग तरीके से कांग्रेस का प्रभाव रहा, उसे हम समझेंगे। इसके बाद एक बहुत महत्वपूर्ण बिंदु, कांग्रेस क्या है? क्या वह मात्र एक राजनीतिक दल है या उससे भी ज़्यादा कुछ? क्या वह विभिन्न विचारों का गठबंधन है? किसी तरह का इनके सदस्यों के बीच में, विभिन्न विचारों के बीच में किसी तरह का समझौता है? तो अगला बिंदु, ये बहुत अहम बिंदु है कि कांग्रेस एक गठबंधन के रूप में, इसे हम समझने की, इसके मायने को समझने की कोशिश करेंगे। और अंत में आएगा मुख्य विपक्षी पार्टियां। प्रारंभ के तीन आम चुनाव का काल वह काल है जब एक दल का प्रभुत्व रहा, अर्थात इसके बाद के काल में उस दल को चुनौतियां मिलने लगी। आखिर वो चुनौतियां कौन दे रहा था? कौन से वे दल थे जो मुखर हुए, जो सामने आए, जिनका उदय हुआ और जिन्होंने कांग्रेस की प्रभुसत्ता को कम करने में सफलता पाई या कम करने का प्रयास किया। तो विरोधी दलों का उदय, चाहे वो क्षेत्रीय हो या राष्ट्रीय हो, इनके बारे में अध्ययन करेंगे और इसके पश्चात ही हम समझ पाएंगे कि आखिर एक पार्टी का प्रभुत्व क्यों और कैसे रहा, इसके मायने हमारे लोकतंत्र के लिए क्या थे। क्या किसी लोकतंत्र में ये एक सफल पैमाना होगा कि एक ही दल रहे, या एक सच्चा लोकतंत्र वो है जहां पे बहुत से दल हों? और यदि एक दल इतनी कदर हावी रहा इस काल में, तो क्या भारत में उस काल में लोकतंत्र नहीं था? तानाशाही थी जो दूसरे दल पनप नहीं पाए? आखिर क्या कारण थे, इसको अब हम समझेंगे। तो पिछले अध्याय में ये जानने के बाद कि इस अध्याय का केंद्र बिंदु या इस अध्याय के बिंदु क्या रहेंगे, थोड़ा सा हम पीछे जाएँ। पिछले अध्यायों में हमने एक बहुत महत्वपूर्ण अध्याय पढ़ा था और उन चुनौतियों के अंदर हमने देखा था कि कैसे तत्कालीन सरकार अंग्रेज़ों के जाने के बाद जो अंतरिम सरकार थी, कितनी सारी विपत्तियों को झेलते हुए आगे बढ़ रही थी। विभाजन देश का, उससे उपजी हुई समस्या, धर्म के आधार पर जो विभाजन की समस्या, विस्थापन की समस्या, इसके अलावा देश की संपत्ति के बंटवारे की समस्या दो देशों के बीच, देश में किस तरह का तंत्र होगा इसकी समस्या, देश के अपने संविधान के न होने की समस्या, कश्मीर की समस्या, राज्यों की अपनी समस्याएँ जो उस समय रियासतों के रूप में थी अंग्रेजी काल में, भाषाई मामले की समस्या और न जाने कितनी समस्याएँ। और सबसे बड़ी समस्या तो ये थी कि देश दो टुकड़ों में बट गया है। अब ये जो सरदार पटेल के अनवरत प्रयास के बल पर जो देश को बचे हुए हिस्से को एकजुट किया गया है, वो एकजुटता अक्षुण्ण बनी रहे। अर्थात देश को एकीकृत करना एक समस्या थी, बहुत बड़ी समस्या, 600 रियासतों को मिलाना भारत में। लेकिन उससे ज़्यादा बड़ी समस्या थी इनको एकीकृत करने के बाद इनकी एक, इनको एक देश के रूप में, एक राष्ट्र के रूप में बनाए रखने की समस्या, ये सुनिश्चित करने की समस्या कि देश अब, देश की सीमाएँ यथावत रहें, बहुत बड़ी समस्या थी। इन चुनौतियों का हमने विस्तार से अध्ययन किया और उसमें एक समस्या जो ये थी जिसका हमने उस समय अध्ययन किया था, वह था लोकतांत्रिक व्यवस्था की समस्या। राष्ट्र निर्माण की चुनौती के तुरंत बाद हमारे सामने जहाँ रियासतों को मिलाकर देश को एकीकृत करने और अक्षुण्ण बनाए रखने की समस्या थी, वहीं दूसरी ओर बहुत अहम समस्या थी जो जिसे हम कह सकते हैं लोकतांत्रिक राजनीति की जमीन तैयार करना।
लोगों में समझ लाना कि लोकतंत्र क्या है। और दुनिया में लोकतांत्रिक व्यवस्था के कई उदाहरण थे। हम कैसा लोकतंत्र चाहते हैं, कितना सच्चा, और उसके लिए ज़मीन तैयार करने का अर्थ है अंदरूनी इलाकों में, देश के अंदरूनी भागों में, लोगों में लोकतांत्रिक व्यवस्था के प्रति जागरूकता पैदा करना, जिसका सबसे अहम अंग होता है उनके मन में ये महसूस कराना कि आप ही नेता, आप ही सरकार चुनने के लिए सक्षम हो। जो देश 200, 300, 400 वर्षों की गुलामी में एक तरीके से रहा, चाहे राजशाही के रूप में मुगल शासन, सल्तनत शासन या अंग्रेजी सत्ता के अंतर्गत गुलाम के रूप में, वहाँ के लोगों के मन, लोगों से अपेक्षा करना कि वे तुरंत अपने को मानसिक रूप से भी स्वतंत्र महसूस करेंगे, ये एक गलत सोच है। शारीरिक रूप से हम स्वतंत्र हो गए अंग्रेजों के जाने के बाद, पर मानसिक रूप से गुलामी की दास्तां हमारे अंदर इतनी जकड़ चुकी थी कि हम ये एक बहुत से लोग मानने को तैयार नहीं रहे होंगे कि हम स्वतंत्र हैं। इस बात के लिए कि हम अब अपना प्रधानमंत्री, अपने देश का नेता खुद चुनने के लिए सक्षम हैं। ये भावना लाना लोगों में, उनकी सक्षमता को उजागर करना, उनकी क्षमता को सामने लाना, ये एक बहुत बड़ी चुनौती थी। और इसे ही यहाँ कहा गया है आपकी पुस्तक में, जमीन तैयार करना, लोकतांत्रिक राजनीति की जमीन तैयार करना, ये एक बहुत बड़ी चुनौती थी राजनीतिक दलों के बीच। अच्छा, ये चुनौती रियासतों की तुलना में और बड़ी चुनौती इसलिए कही जा सकती है कि रियासतों के मामले में एक बार यदि आपने राजाओं को फुसला दिया, समझा दिया, दबा दिया, उन पर अपना प्रभाव डाला और संधि कर ली, तो वो समस्या उस दिन समाप्त, क्योंकि वह भारत का अंग बन गया। लेकिन लोकतांत्रिक व्यवस्था की जमीन तैयार करना एक ऐसी समस्या है जो बहुत लंबे काल तक चलती है। इसको, इसमें बदलाव लाने में, इस मानसिक सोच में बदलाव लाने में कई दशक लग जाते हैं। ये कोई इसका इलाज त्वरित नहीं था, ग्रेजुअली होता है, इसलिए ये और बड़ी समस्या थी। राजनीतिक दलों के बीच चुनावी प्रतिस्पर्धा जो आज हम देखते हैं, जिससे आज आप सब वाकिफ हैं कि चुनाव के समय कैसे राजनीतिक दल एक दूसरे से टकराते हैं, एक दूसरे के प्रति प्रतिकार करते हैं आदि आदि, ये आज़ादी के तुरंत बाद शुरू हो गई। आज़ादी मिली नहीं और प्रतिस्पर्धा टकराव शुरू हुआ।
इस अध्याय में हम चुनावी राजनीति के पहले दशक की बातों पर खास गौर करेंगे, अब ये याद रखें, क्योंकि हम बात कर रहे हैं चुनाव लोकतांत्रिक राजनीति की ज़मीन तैयार करना। ज़मीन तैयार करने के लिए पहले दशक का अध्ययन बहुत महत्वपूर्ण है और ये पहला दशक अर्थात लगभग दो लोकसभा चुनाव के आसपास का काल। तो हमें पहले दशक पे अर्थात उन्नीस सौ सैंतालीस, अड़तालीस या 1950 से लेकर 1960 तक की बात करें तो यहाँ इस काल का हमको अध्ययन करना होगा। और 1950-60 का एक वही काल है जब राष्ट्र निर्माण की चुनौतियों के तहत आपके द्वारा पढ़ी गई अधिकतर चुनौतियाँ उसी समय मुँह बाए खड़ी थीं। उस दरमियान इस चुनौती को कैसे स्वीकार किया तत्कालीन शासकों ने, सत्ता ने, जनता ने और राजनीतिक दलों ने, इसे हम समझेंगे। विशेष रूप से एक स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव प्रणाली की स्थापना इस लोकतांत्रिक व्यवस्था की राजनीति का सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा था। स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव। चुनाव सब जगह होते हैं, चुनाव सब तरीके के होते हैं। आप अपनी कक्षा में जब कप्तान का चुनाव करते हैं तो आपने अपने ग्यारहवीं बारहवीं के काल आते आते देखा होगा अलग अलग शिक्षकों ने अलग अलग प्रक्रिया अपनाई चुनाव कराने की। कहीं पर वास्तव में सीक्रेट बैलेट के आधार पर चुनाव हुआ, जहाँ पर किसी को भी पता नहीं कि आपने किसको वोट दिया। कुछ चुनाव ऐसे थे जहाँ पे सर्वसम्मत से एक ने प्रस्ताव किया नाम और दूसरे ने उसे उसका पक्ष लिया तो पूरी कक्षा का सर्वसम्मत चुनाव माना गया। एक चुनाव ऐसा भी आपने देखा होगा, एक समय जब चुनाव करने के लिए तीन चार लोग खड़े होते हैं, उनको भाषण देने के लिए कहा जाता है सामने, और उसके बाद आपके शिक्षक कहते हैं अब जो लोग एक्स के पक्ष में वोट देना चाहते हैं वो हाथ उठाएँ, यानी सबको मालूम है कौन किसके पक्ष में वोट दे रहा है। ये सभी लोकतंत्र के अलग-अलग चुनावी प्रक्रिया है। इसमें से कौन सी प्रक्रिया सर्वश्रेष्ठ है और क्यों, और यदि सर्वश्रेष्ठ है तो क्या हम उसे लागू करने के लिए सक्षम थे? ये भी एक बहुत बड़ा विषय था। जरूरी नहीं कि सर्वश्रेष्ठ ही सर्व, जो सर्वश्रेष्ठ प्रक्रिया हो वही सबसे सफल प्रक्रिया हमारे देश के परिप्रेक्ष्य में हो या किसी भी परिप्रेक्ष्य में हो। तो फिर हमने जो लागू किया, चुनावी प्रक्रिया अपनाई, वो क्यों अपनाई, वही क्यों अपनाई? तो स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव प्रणाली की स्थापना इस प्रक्रिया में जमीन तैयार करने की प्रक्रिया में पहला कदम था। उसके बाद जब ये चुनाव निष्पक्ष होने लगे तो देखा गया कि एक ही दल लगातार अपना दबदबा बनाए हुए है और वह था कांग्रेस। तो आज़ादी के बाद के जो शुरुआती 10-15 वर्ष हैं, उसमें जो कांग्रेस का दबदबा था, कई बार उसको लेकर हमारी लोकतांत्रिक व्यवस्था पर प्रश्न चिन्ह उठ रहे थे। लोकतंत्र की निष्पक्षता पर, मतदान की निष्पक्षता पर प्रश्न चिन्ह भी उठने लगे थे। ये सवाल उठने लगा था कि क्या वास्तव में भारत जैसे विशाल देश में, खासकर जहाँ की जनसंख्या का पचासी प्रतिशत अनपढ़ है अनपढ़ है, क्या वो इस बात के लिए सक्षम है कि वो किसे वोट देना उचित समझे? इसको लेकर बहुत सवाल हुए, तो हम इस पे भी अध्ययन करेंगे। और फिर जैसा मैंने पूर्व में बताया, इसका अंतिम हिस्सा होगा विपक्षी दलों का उद्भव अंततः होता है तो क्यों होता है, कांग्रेस की ऐसी क्या नीतियां थी, कांग्रेस की ऐसी क्या आ, ऐसी क्या बातें थी जिसने वो गुंजाइश दी जिससे कि नए दलों का उद्भव हुआ। तो इसमें इस पृष्ठभूमि के तहत, इस पृष्ठभूमि को समझने के बाद अब हम बढ़ते हैं अध्याय के पहले बिंदु पर, वह है लोकतंत्र स्थापित करने की चुनौती। आखिर लोकतंत्र की स्थापना हमारे लिए चुनौती क्यों थी? पहला, बहुत सारी चुनौतियां थी जिसका हम अध्ययन कर चुके हैं। इन चुनौतियों के सामने लोकतांत्रिक व्यवस्था की चुनौती भी एक थी। दूसरे शब्दों में लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए जो सबसे बड़ी चुनौती थी वह थी अन्य चुनौतियां, जिसे मैंने कहा उस समय वो मुंह बाए खड़ी थी और सरकार के लिए एक तरीके से तय करना मुश्किल हो गया था कि किस चुनौती को हम प्राथमिकता दें। ऐसी चुनौतियों के चपेट में आकर अन्य देशों में क्या हुआ, क्योंकि भारत की जो चुनौतियां थी इसमें कुछ चुनौतियां तो क्षेत्रीय थी, भारत से ही जुड़ी हुई थी, लेकिन कुछ चुनौतियां सभी नवोदित राष्ट्रों के लिए कॉमन थी। 1945 के काल की ओर आप नज़र डालें और नक्शे में देखें तो आप पाएंगे कि भारत के बाद कुछ नहीं तो कम से कम 70-80 नए देश स्वतंत्र हुए, क्योंकि उपनिवेशवाद समाप्त हुआ, साम्राज्यवाद की व्यवस्था टूट गई। तो निश्चित रूप से नवोदित राष्ट्रों का, खासकर अफ्रीका, एशिया, साउथ अमेरिका, जहाँ पर नवोदित राष्ट्रों का उदय हुआ। और जब ये नए राष्ट्र सामने आए तो इन्होंने कैसी राजनीतिक व्यवस्था अपनाई?
इनके बारे में यदि कहा जाए तो कई देशों के नेताओं ने फैसला किया कि उनके देश में लोकतंत्र अभी नहीं अपनाया जा सकता। तो दूसरी चुनौती भारत के सामने ये थी, उन देशों के उदाहरण जो भारत के साथ साथ स्वतंत्र हुए थे और जिन्होंने लोकतंत्र की चुनौती लोकतंत्र को उचित नहीं माना था, उस काल में कम से कम। कई लोगों ने तो पूरी तरह से लोकतंत्र की व्यवस्था को नकार दिया। कई देश के शासकों ने कहा कि लोकतंत्र हम लाएँगे कुछ समय बाद, पहले बाकी चुनौतियों को निपट लें। तो भारत के सामने कई रास्ते थे और कई तरीके थे। तो एक चुनौती ये भी थी, दूसरे राष्ट्रों के उदाहरण। इनका कहना था इन राष्ट्रों का कि हमारी पहली प्राथमिकता भाई राष्ट्रीय एकता है। पहले तो हम मजबूत करें अपनी सीमाओं को, एकजुटता को। और लोकतंत्र एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें जनता को खुलकर बोलने का अधिकार है। ऐसी स्थिति में देश की राष्ट्रीय एकता मजबूत नहीं होगी। तो उन्होंने कहा कि हम राष्ट्रीय एकता के मद्देनजर, राष्ट्रीय एकता की चुनौती के मद्देनजर जो इतने वर्षों बाद हमें मिली है स्वतंत्रता के साथ, हम पहली प्राथमिकता देते हैं राष्ट्रीय एकता को। भारत के सामने भी यही चुनौती थी कि वो राष्ट्रीय एकता के नाम पर क्या लोकतांत्रिक व्यवस्था को दरकिनार कर दे या कुछ और तरीके अपनाए। लेकिन भारत के सामने कुछ और समस्या थी। वो लोकतांत्रिक व्यवस्था को दरकिनार नहीं कर सकता था क्योंकि पूरे राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान कांग्रेस जो राष्ट्रीय आंदोलन का नेतृत्व कर रही थी, उसने लगातार लोकतंत्र पर अपना विश्वास जताया था। ये बहुत बड़ी तीस चौथी चुनौती हो गई। ऐतिहासिक पृष्ठभूमि एक बहुत बड़ी चुनौती थी। वे अन्य देश जिन्होंने राष्ट्रीय एकता को ज़्यादा महत्ता दी, उन्होंने कहा कि पहली प्राथमिकता राष्ट्रीय एकता और लोकतंत्र को अपनाने से मतभेद और संघर्ष ज़्यादा बढ़ेगा। भारत में इसकी संभावना और ज़्यादा थी, क्योंकि समाज जाति व्यवस्था से क्षेत्रीयता के कारण, भाषाई आधार के कारण और अन्य बहुत कारणों से बहुत से टुकड़ों में बटा हुआ था रियासती व्यवस्था के कारण। न जाने कितने कारणों से भारत में एकता के नाम से कुछ नहीं था। तो भारत के सामने और बड़ी समस्या थी और बड़ी चुनौती थी, खासकर तब जब विदेशी राज्याध्यक्षों का कहना था कि इससे विवाद, मतभेद, संघर्ष को बढ़ावा मिलता है।
परिणाम क्या होता है? पांचवा, इन देशों में अलोकतांत्रिक व्यवस्था लागू की जाती है। अर्थात नवोदित स्वतंत्र राष्ट्रों में जिनकी संख्या 70-80 से ज़्यादा थी, उनमें से अधिकतर राष्ट्र अलोकतांत्रिक व्यवस्था अपनाते हैं, चाहे वो तानाशाही की व्यवस्था हो, चाहे सैनिक शासन की व्यवस्था हो, या कुछ इस तरह की जिसमें सत्ता केंद्रित हो, जिसमें जनता का जो जनता का योगदान हो या जनता की भूमिका हो, वो नगण्य हो, ऐसी व्यवस्था अपनाई थी। और इसके मायने ये कि अलोकतांत्रिक व्यवस्था के भी बहुत से रूप थे। कहीं पर थोड़ा बहुत लोकतंत्र था, लेकिन प्रभावी लोकतंत्र किसी एक नेता के हाथ में था तो कहीं पर एक दल के शासन और कहीं कहीं पर सीधे सेना। ये अलोकतांत्रिक देशों की राजनीतिक व्यवस्था की बात कर रहा हूँ मैं। कहीं पर एक व्यक्ति, उसी की पूरी सत्ता पूरे उसी में समाहित, कहीं पर एक दल यानी एक ही विचारधारा, और कहीं पर सैनिक शासन, डायरेक्टली सीधा आर्मी के हाथ में सत्ता थी, जैसा कई बार हमारे पड़ोसी राष्ट्रों में, चाहे वो पाकिस्तान हो या म्यांमार हो, वहाँ पर कई बार राजनीतिक सत्ता जो है वो पूरी सैनिक शासन के हाथ में रही है। तो भारत के सामने अब अगली चुनौती ये थी कि यदि हम अलोकतांत्रिक व्यवस्था में से किसी को अख्तियार करते हैं तो वो कौन सी व्यवस्था होगी? यदि हम करते हैं तो। पहली बात तो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि जो कांग्रेस की थी, उसमें अलोकतांत्रिक व्यवस्था के बारे में सोचना ही गैर मायने था, लेकिन फिर भी चुनौती इतनी बड़ी थी कि सोचने की भी व्यवस्था थी। अलोकतांत्रिक शासन व्यवस्थाओं की शुरुआत कई देशों में, जैसा मैंने कहा, इस बात से हुई कि कुछ समय बाद हम लोकतंत्र कायम कर देंगे। बहरहाल ये देखा गया कि एक बार जहाँ अलोकतांत्रिक व्यवस्था कायम हुई तो वो फिर वो उसे बदल पाना असंभव ही हो गया। कुछ कुछ सेनाध्यक्षों ने, कुछ राज्याध्यक्षों ने वादा किया था कि राष्ट्रीय एकता की समस्या का निराकरण करने के बाद हम अपनी अलोकतांत्रिक व्यवस्था को बदल के लोकतांत्रिक कर देंगे, पर वो लगभग नामुमकिन ही साबित हुआ।
हाँ, जहाँ लोकतांत्रिक व्यवस्था थी, वहाँ ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा गैर लोकतांत्रिक व्यवस्था की ओर सत्ता मुखातिर हुई, लेकिन जहाँ उल्टा होना मुश्किल था। अर्थात एक लोकतांत्रिक देश का, एक अलोकतांत्रिक देश का लोकतांत्रिक देश बनना लगभग नामुमकिन ही देखा गया। तो ये छठवीं चुनौती समझ लीजिए भारत के लिए कि भारत के सामने ऐसा उदाहरण ही नहीं था, उचित उदाहरण, जहाँ पर पूर्ण रूपेण लोकतंत्र देखा जाए और उससे प्रेरित होकर भारत के संविधान सभा के सदस्य एक मुश्त, एक बार में निष्पक्ष लोकतांत्रिक राजनीति वाली व्यवस्था अपना सकें। कोई उदाहरण नहीं था। अमेरिका वगैरह की भी बात करें तो वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा दो दलीय राजनीति थी, इंग्लैंड में दो दलीय राजनीति थी, लेकिन इंग्लैंड में राज्याध्यक्ष तो राजा था, रानी थी, और अमेरिका की स्थिति भी कुछ बदली थी जिसको हम आगे पढ़ने की कोशिश करेंगे। आप सोचिए, इतनी सब चुनौतियों के बाद जो देश के सामने राष्ट्र निर्माण को लेकर थी, उसके ऊपर किस तरह की राजनीतिक व्यवस्था भारत में लागू की जाए, ये कितनी बड़ी चुनौती थी। ये सब छहों सातों बिंदुओं को समझने के बाद अब आप समझ गए होंगे कि भारत के संविधान सभा या संविधान निर्माताओं ने यदि निष्पक्ष लोकतंत्र की राजनीति का मार्ग अपनाया तो कितना बड़ा साहसिक कदम था। बहुत साहस की ज़रूरत थी एक निष्पक्ष लोकतांत्रिक देश के निर्माण के लिए का निर्णय लिया गया, बहुत साहस। और केवल इन छह सात चुनौतियों के मद्देनजर ही नहीं, ये साहसिक निर्णय नहीं कहा जाएगा। केवल अंतर्राष्ट्रीय पृष्ठभूमि में जो समस्याएँ या राष्ट्र निर्माण की समस्याओं की चुनौतियों को लेकर जो मैंने आपसे बातें कही, उसके मद्देनज़र ये नहीं कहा जाएगा कि ये बहुत साहसिक कदम था। इसका एक तीसरा कारण भी था और वह था भारत की जनसंख्या, विशालता, भौगोलिक विशालता और साथ ही साथ जनसंख्या की विशालता। यानी हम यदि इस प्रश्न का उत्तर खोजें कि लोकतांत्रिक व्यवस्था का भारत में लागू करने का निर्णय एक बहुत साहसिक कदम था, इसके पक्ष में उत्तर लिखें तो पहला पहला बिंदु जो आपको बताना होगा विस्तार से, वह है तत्कालीन राष्ट्र निर्माण की चुनौतियों का ज़िक्र करना होगा। दूसरा, लोकतांत्रिक व्यवस्था बनाम गैर लोकतांत्रिक व्यवस्था के बारे में जो मैंने छह सात बिंदु बताया, वो दूसरा बिंदु होगा। और तीसरा होगा देश की अंदरूनी स्थिति, चुनौतियों के अलावा। पहला, अंदरूनी स्थिति पे बात करें तो साहसिक कदम इसलिए माना जाता है कि ये जो लोकतांत्रिक व्यवस्था हमने अपनाई, ये भारत के राष्ट्रीय आंदोलन और जनता की आकांक्षाओं का स्वाभाविक परिणाम था। स्वाभाविक परिणाम। राष्ट्रीय आंदोलन में हमने लोकतंत्र की ही बात की थी सतत रूप से। अंग्रेज़ों पर भी लोकतंत्रात्मक व्यवस्था को लागू करने का दबाव बनाया था। उसी के परिप्रेक्ष्य में तो 1935 के चुनाव हुए थे, जिसमें भारत के विभिन्न दलों ने भाग भी लिया था, सरकारें भी बनाई थी, भले ही वह प्रयोग असफल रहा, लेकिन लोकतांत्रिक व्यवस्था का एक उदाहरण तो स्थापित हुआ। तो भारतीयों की आकांक्षाओं का परिणाम, उसको पूरा करने की चुनौती। आप भारत के संविधान में यदि आप आ, उसके उसकी प्रस्तावना में जाएँ पहले पृष्ठ पर, जिसे अंग्रेज़ी में प्रीएम्बल कहते हैं, तो उस प्रस्तावना की शुरुआत के शब्दों को देखें तो उसमें लिखा है, हम भारत के लोग ऐसा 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 करेंगे, लोकतांत्रिक व्यवस्था लाएँगे, और सारी बातें लिखी। कौन लोग करेंगे ये सब? हम भारत के लोग। अर्थात प्रस्तावना में ही हमारे संविधान निर्माताओं ने स्पष्ट कर दिया कि भारत की जनता सर्वोपरि है। यह संकेत दे दिया कि भारत में शासन की अंतिम शक्ति जो है वो जनता है, जनता में निहित है, और भारत का संविधान भारतीयों ने बनाया है, अंग्रेज़ों ने नहीं, किसी सरकार ने नहीं, किसी अन्य देशों के द्वारा थोपा गया नहीं, नहीं किसके द्वारा? भारतीय जनता ने बनाया है। ये जमीन तैयार करने वाली बात हो रही है, जो मैंने प्रारंभ में कहा, लोकतांत्रिक व्यवस्था की जमीन तैयार करना। ऐसी पंक्ति लिखकर एक स्ट्रोक में उन्होंने संविधान को पढ़ने वाले भारतीयों के मन में ये भावना ले भावना लाई, उसमें सफल हुए कि अब हम निर्माता हैं।
कोई और नहीं। ये बहुत बड़ी बात थी। संविधान में लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था को स्थान दिया गया और स्पष्ट किया गया कि लोकतंत्र एक ऐसी प्रणाली है जिसमें शासक वर्ग न केवल जनता द्वारा निर्वाचित होता है, बल्कि जनता के प्रति उत्तरदायी होता है। जो भी शासक होगा, वो किसके द्वारा निर्वाचित होगा? जनता के द्वारा, हमारे द्वारा, आपके द्वारा। सत्ता में जो भी जाएगा, उसके पीछे हमारा और आपका वोट है, मत है, बहुमूल्य वोट है। और सत्ता में जाने के बाद वे लोग हमसे दूर नहीं हो जाएँगे, हमसे अलग नहीं हो जाएँगे। शासक वर्ग कहलाएँगे, लेकिन किसके प्रति जिम्मेदार रहेंगे? हमारे और आपके प्रति। जब तक हम चाहेंगे, तब तक वो सत्ता पर रहेंगे, अन्यथा नहीं। ये बहुत बड़ी बात लोकतंत्र की रहती है, सच्चे लोकतंत्र की। उत्तरदायी होने का अर्थ क्या है? शासक वर्ग हमारे आपके प्रति उत्तरदायी होगा, इसका मतलब यह है कि जनता यदि उसके काम से संतुष्ट नहीं तो बदल सकती है। और हम बदलते आए हैं, जब हमारी इच्छा हुई हमने सरकारें बदली हैं। इसके लिए नियमित अंतराल पर चुनाव होना ज़रूरी है। नियमित अंतराल, ऐसा नहीं कि जब इच्छा हुई शासक वर्ग की, जब उसको लगा कि अच्छे दिन आने वाले हैं तो उसने चुनाव कराया, अन्यथा नहीं। एक निश्चित काल में, जैसे भारत के संदर्भ में यदि बात करें तो लोकसभा का निश्चित काल पाँच वर्ष का माना गया। हर पाँच वर्ष में चुनाव होगा। ऐसी व्यवस्था एक सच्चे लोकतंत्र में रहती है और नागरिकों को बिना भेदभाव के मतदान करने का अधिकार रहता है, चुनाव में भाग लेने का अधिकार रहता है। यह है सच्ची लोकतांत्रिक व्यवस्था। भारत के अंदरूनी चुनौतियों में जैसा मैंने बताया, भौगोलिक व्यवस्था, भौगोलिक विशालता, जनसंख्या की विशालता और उसमें जनसंख्या का विभाजन, जाति के आधार पे, धर्म के आधार पे, भाषा के आधार पे, क्षेत्रीयता के आधार पे, मौसम के आधार पे, कुल सांस्कृतिक विरास, विरासत के आधार पे, रजवाड़ों के आधार पे, यानी हमारे यहाँ समाज को बांटने के बहुत से तरीके थे, बहुत से। उनको एकीकृत करना, उनको बाँध के रखना एक बहुत बड़ी चुनौती थी।
और ऊपर से साहसिक कदम ये इसलिए कहलाया कि इस पूरे देश की जो जनता थी, उसका मात्र पंद्रह प्रतिशत लोग पढ़े लिखे थे, बाकी अशिक्षित थे। अशिक्षितों से ये उम्मीद करना कि वे उचित सरकार का चयन करेगी, उचित लोगों को देश का नेतृत्व उनके हाथ में देगी, इसको लेकर दुनिया में बहुत मजाक हुआ। विश्व ने बहुत शंका की नज़र से भारत की ओर देखा जब भारत के संविधान निर्माताओं ने घोषणा की कि हर व्यक्ति को जो 21 वर्ष से ज़्यादा की उम्र का है, हर व्यक्ति को कितना भी अनपढ़ क्यों ना हो, कितना भी दरिद्र क्यों ना हो, उसे मत देने का अधिकार होगा। और ऐसे लोगों की संख्या पचासी प्रतिशत थी। और ये लोग देश के, देश की जिम्मेदार सरकार चुनेंगे जो इतनी सारी चुनौतियों का सामना करने में सक्षम हो। बहुत प्रश्न चिन्ह लगे। उसके बावजूद हमारे संविधान निर्माताओं ने इसी लोकतांत्रिक व्यवस्था की पैरवी की और उसे लागू करने का निर्णय लिया। इसलिए ये एक बहुत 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 बड़ा साहसिक कदम कहलाता है।